स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल Vishutech में। दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये हमारी एक सीरीज चल रही है Building material में bricks टॉपिक चल रहा है, जिसमें हम लोगों ने 25 क्वेश्चंस के मार्क्स को कवर कर लिया जो कि प्रीवियस SSC JE एग्जामिनेशन में आए हुए हैं। चूँकि दोस्तों हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं जेई एग्जामिनेशन की, तो एक लिमिटेड क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों जिसमें क्वेश्चंस रिपीट करते हैं, तो हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो इस सीरीज में दोस्तों ये हमारा आज से क्वेश्चन नंबर 26 से हम लोगों का ये पार्ट स्टार्ट होगा। अगर आपने Part-1 नहीं देखा है, 1 टू 25 क्वेश्चन आप bricks के दोस्तों, तो आप हमारे प्रीवियस लेक्चर की वीडियो में जाके डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है दोस्तों, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो में हम लोग नंबर 26 नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है दोस्तों। तो यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों 26 नंबर बोला है the colour the red colour obtain by the bricks in due to presence of. दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है कि कलर किससे वो लोग हम लोगों का जो ब्रिक होता है पाता है दोस्तों। तो हम लोगों को पता है जो bricks में दोस्तों आयरन ऑक्साइड होता है, आयरन ऑक्साइड हम लोगों को क्या करता है दोस्तों, रेड कलर प्रोवाइड करता है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो डी है दोस्तों वो यहाँ पे दिया हुआ है आयरन ऑक्साइड। तो iron oxide is the correct answer for providing the colours to the bricks. दोस्तों 27 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे हमारा है the bricks work is measure in square metre in case. यहाँ पे दोस्तों पूछा जा रहा है कि हम लोगों का किस केस में जो ब्रिक वर्क होता है दोस्तों वो स्क्वायर मीटर में मेजर किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो दोस्तों, आपको पहला ऑप्शन देख रहा है हनीकॉम्ब ब्रिक वर्क, सेकंड दोस्तों ब्रिक वर्क ब्रिक स्लैब मतलब यहाँ पे सोलिंग्स के लिए है, हाफ ब्रिक वर्क और पार्टीशंस वाल में दोस्तों ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पे जो इसका आंसर होगा दोस्तों, अगर आप हनीकॉम्ब स्ट्रक्चर की बात करिएगा दोस्तों तो वो भी क्या होता है, हाफ ब्रिक का होता है। सेकंड ब्रिक फ्लैट सोलिंग की बात करें दोस्तों तो ये भी हाफ का ही होता है, एंड हाफ ब्रिक वाली आल्सो इज हाफ। तो यहाँ पे option number D is the correct answer for this question की ब्रिक को इन चारों केस में क्या होता है दोस्तों हम लोगों का स्क्वायर मीटर में मेजर किया जाता है। तो इसके बाद दोस्तों इसका 28 नंबर जो हम लोगों का क्वेश्चन है, 28 नंबर क्वेश्चन, वो क्वेश्चन है brick wall are measure in square metre if the bricks. यहाँ पे दोस्तों पूछा कि जो कि ब्रिक की हमारी थिकनेस होती है दोस्तों वो कितनी होगी, तो हमारा जो ब्रिक वर्क है वो मेजर किया जाएगा स्क्वायर मीटर में। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये एक ब्रिक है, तो यहाँ पे इसकी जो लेंथ होती है दोस्तों आपको पता है हमारा क्या है, विद मोर्टार की बात करें दोस्तों तो 20 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर, और ये जो होता है इसका दोस्तों यहाँ पे ये हम लोगों का कितना होता है 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो पूछा जा रहा है ये हाफ में होगा दोस्तों, in case of half then particular this time दोस्तों ये क्या होगा हमारा मेजर इन स्क्वायर मीटर में होगा, उस केस में दोस्तों ये मेजर किया जाता है। तो यहाँ पे 10 centimetre is the correct answer for this question. तो दोस्तों इसके बाद जो अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ रहा है twenty ninth number of question दोस्तों, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर ऑफ क्वेश्चन के बारे में बात करें यहाँ पे हम, तो which of following is a good for making the bricks. दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सी क्ले ऐसी होती है जिसको जो कि हमारे bricks को बनाने में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। तो सबसे पहला दिया है सिल्टेड सॉइल, नॉट एक्सेप्टेड दोस्तों, क्योंकि जो हमारी क्ले एंड सिल्ट होती है twenty sixty two सिक्सटी फाइव परसेंट ये होती है दोस्तों हम लोगों के एक अच्छे bricks में इसकी परसेंटेज, बट यहाँ पे बोल रहा है सिल्टेड मतलब दोस्तों क्या है हंड्रेड परसेंट सिल्ट, तो यह पहला गलत हो गया। सेकंड जो है दोस्तों वेदर वेदर्ड क्ले, दोस्तों हम लोगों का क्या होता है जो ब्रिक बनाया जाता है दोस्तों ये ये हम लोगों के लिए इसके लिए सबसे अच्छी क्ले कौन सी होती है, वेदर्ड क्ले। तो option number B is correct correct answer दोस्तों। सॉइल मीन्स दोस्तों सॉइल तो हमारा गलत आंसर हो जाएगा, क्योंकि सॉइल में दोस्तों क्या होता है ग्रेवल्स भी होते हैं, अपना सैंड भी होता है, सिल्ट भी होता है एंड then clay भी होता है, तो यहाँ पे ये एक गलत आंसर होगा। तो यहाँ पे option number B is correct answer. Thirty number question की बात करते हैं दोस्तों, the process of mixing clay water and other ingredients to the makes bricks known as. दोस्तों बोल रहा है जो भी हमारे क्या नाम है bricks के कई इंग्रेडिएंट्स होते हैं, मिलाने मिला के हम लोग जो एक टोटल पूरा bricks बनाते हैं दोस्तों, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं। यहाँ पे दोस्तों पूछा गया है प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इसके मिलाने के यानी mixing clay, mixing of these materials को क्या बोलते हैं दोस्तों। तो इसके प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, नीडिंग। नीडिंग जो है दोस्तों एक प्रोसेस है जिसमें हम लोग क्या करते हैं सारी चीज़ों को मिक्सअप करते हैं। तो option number B is a correct answer. दोस्तों इसके बाद अपना थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है excess of silica in clay. दोस्तों एक हम लोग इसके पहले क्वेश्चन पढ़ चुके हैं एक्सेस ऑफ एल्मुना। जब दोस्तों एल्मुना का एक्सेस होता है तो क्या इंपैक्ट होता है, एंड अनदर यहाँ पर हम लोग क्या पढ़े दोस्तों एक्सेस ऑफ सिलिका। जब सिलिका की एक्सेस ज़्यादा हो जाए तो क्या इंपैक्ट होगा। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम बात करें सिलिका के लिए, तो सिलिका ज़्यादा होने पे क्या होता है, हमारा जो bricks होता है दोस्तों वो हमारा bricks हो जाता है makes a brittle and weak. जो सिलिका ज़्यादा हो जाती है किसी भी bricks में दोस्तों तो हम लोगों का क्या होता है वो भंगुर हो जाता है, एक तरीके से जो उसकी क्या नाम है स्ट्रेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। और यहीं पे दोस्तों अगर हम लोग क्या बात करें कि अगर एल्मुना की मात्रा ज़्यादा हो जाए तो एल्मुना के केस में दोस्तों makes the bricks crack and warp and dry. तो दोस्तों यहाँ पे एक बेसिक डिफरेंस है, आप इसको बहुत अच्छे से देख सकते हैं। इसके पहले वीडियो में हम लोगों ने एल्मुना के एक्सेस के बारे में बताया हुआ है दोस्तों, तो उसमें जो आंसर आया दोस्तों क्या होता है, एल्मुना ज़्यादा होने पर क्या होता है bricks में cracks and warp and dry हो जाता है और हमारा क्या नाम है ब्रिटलनेस आ जाता है जब सिलिका की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। अगर यहाँ पे दोस्तों हम बात करते हैं next thirty two number of question की, थर्टी टू में क्या है the term frog means. दोस्तों एक ब्रिक पे क्या होता है दोस्तों, किसी भी हमारे bricks पे एक बीच में निशान बना होता है जिसको दोस्तों हम लोग जिसको क्या बोलते हैं दोस्तों फ्रॉक्स बोलते हैं, जिसकी साइज क्या होती है ten centimetre into four centimetre होती है। तो दोस्तों ये क्या बोला है कि ये क्यों होता है, तो the appearance to the left of stone, depression on the face of bricks, vertical joints in a bricks work. दोस्तों मेन मोस्ट इंपॉर्टेंट उसका मोटिव क्या हुआ, वर्टिकल जॉइंट्स को मिलाना। इसमें जब मोटार हो जाता है दोस्तों तो क्या होता है, ये ऊपर के यहाँ पे एक अलग लेयर में मोटार होता है, यहाँ पे एक अलग लेयर में, तो दोस्तों क्या करता है ये एक यहाँ पे बॉन्ड बनाता है up to the top of the bricks में। तो option number C is the correct answer. यहाँ पे दोस्तों अगला question thirty three number of question क्या है, the minimum compressive strength second class brick. तो सेकंड क्लास ब्रिक की जो एक्चुअल स्ट्रेंथ होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए दोस्तों, seven point five newton per M M square. But यहाँ पे पूछा है मिनिमम, तो मिनिमम दोस्तों सत्तर किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर या point seven zero newton per M M square is the correct answer is option number A. दोस्तों इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन है हमारा thirty four number question, a pug mill is used for. कोई भी एक पगमिल होती है दोस्तों वो क्यों यूज की जाती है, क्यों बनाई जाती है? पगमिल का मेन मोटिव क्या होता है दोस्तों? Softening the earth, it is a wrong answer दोस्तों, softening the earth is a not correct answer. Moulding the brick, it tempering of the brick work. दोस्तों जो भी होता है मोल्ड नहीं करता, ये क्या होता है टेम्परिंग करता है। टेम्परिंग मीन्स क्या होता है दोस्तों, उसको अच्छे से बहुत अच्छे से टेम्परिंग करता है उस सॉइल की, तो हमारा पगमिल इसका इस तरीके से काम करता है। दोस्तों यहाँ पे थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, a bull nose bricks is used for. यहाँ पे क्या है दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा गया है, बुल नोज जो bricks होता है वो कहाँ पे यूज किया जाता है? तो बुल नोज bricks होता है दोस्तों जो हमारे कॉर्नर्स होते हैं, मैक्स ऑफ द बिल्डिंग्स के जो भी कॉर्नर्स होते हैं दोस्तों वहाँ पे ये यूज किया जाता है। तो ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, रोलिंग ऑफ शार्प कॉर्नर, बिल्कुल सही दोस्तों, पहला answer is the correct answer number A is the correct answer. दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बोला है दोस्तों thirty thirty six number question, the defect that is used by falling of rain water on the hot surface of bricks is known as. दोस्तों जैसा कि हमने पहले ही इसके वीडियो में, इसके प्रीवियस वीडियो में हमने ये बताया हुआ है कि जब भी किसी हॉट bricks पे हम लोग वाटर को एकाएक गिराते हैं दोस्तों, एकाएक वाटर को गिराते हैं तो उस कंडीशन में एक आवाज़ आती है दोस्तों, चुप, यानी एक प्रोसेस भी होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, चुप्स भी कहते हैं। तो option number B is the correct answer for this question. Next दोस्तों यहाँ पे जो यहाँ पे अगला क्वेश्चन हमारा है, which of the following, thirty seven question दोस्तों, which of the following one of the following bricks is suitable for high class brick masonry. दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि हाई क्लास ब्रिक मैसनरी के लिए क्या होता है दोस्तों। यहाँ पे मॉड्यूलर bricks जिसके बारे में हम लोग बहुत ज़्यादा पढ़े हुए हैं, it is a correct answer. दोस्तों जो भी क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं आप देख पा रहे हो कहीं ना कहीं SSC JE के मॉर्निंग्स में सेकंड ऑफ द एटीन में ये क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, which of the following is correct reason for the soaking of bricks in water before it use. दोस्तों ये पूछ रहा है क्वेश्चन कि किसी भी bricks को क्या है दोस्तों हम लोग यूज करने के पहले पानी में क्यों भिगोते हैं, इसका एक्चुअल रीजन क्या होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग इसको देख पा रहे हैं for preventing observation of the moisture from the mortar के। दोस्तों it is a correct answer. दोस्तों यहाँ पे क्या है, आप आगे ऑप्शन आपको पढ़ना ही नहीं है। किसी भी मोर्टार में जब हम bricks को दोस्तों पहले से ही सोकिंग करके रखेंगे तो मोर्टार जो भी इसके ऊपर एक लेयर मोर्टार की डालेंगे दोस्तों, उससे ये क्या है किसी भी प्रकार के वाटर कंटेंट को एब्जॉर्ब नहीं करेगा और हमारी क्या है स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी बनी रहेगी। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे thirty nine question, refractory bricks are generally use to resist. दोस्तों यहाँ पूछा गया रिफ्रैक्टरी bricks जो होते हैं वो क्यों हम लोग ज़्यादातर एडॉप्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो आंसर होगा दोस्तों क्या होगा, chemical action, no dampness, no high temperature. दोस्तों जब भी हम रिफ्रैक्टरीज में बात करें दोस्तों bricks की दोस्तों, तो हम लोग इसको किसके लिए यूज करते हैं, हाई टेम्परेचर को क्या होता है दोस्तों कवर करने के लिए इसको हम लोग यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, in the in the composite of brick good brick the total content of silt and clay. दोस्तों ये पहला ही क्वेश्चन इसमें हो चुका है, it is not less than. तो यहाँ पे जो आंसर होगा दोस्तों option number C is fifty to sixty होता है दोस्तों, तो फिफ्टी परसेंट से दोस्तों कम नहीं होना चाहिए इन एनी केस। अगला फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन क्या है, what is the percentage What is the percentage content of silica in a good quality of brick. दोस्तों यहाँ पूछा सिलिका का क्या परसेंटेज होनी चाहिए गुड क्वालिटी ऑफ ब्रिक, तो पहले ही हम यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे दे चुके fifty to sixty percent, that is the correct answer for this question. अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following defeat defects क्या है appears due to the presence of alkalis in a brick. दोस्तों क्या होता है जब भी किसी में क्या नाम है हम लोगों का जो एल्कलाइज होते हैं दोस्तों जिसमें क्या है जिसका पीएच जो होता है दोस्तों वो हमारा क्या है सेवन से प्लस होता है दोस्तों। तो ऐसे क्या नाम है हम लोग जो भी मटेरियल्स होते हैं उनको एल्कलाइज ग्रुप में रखते हैं तो उससे क्या इंपैक्ट होता है, तो बोल्टिंग नहीं होता दोस्तों, this is not a part of our brick. Black core ये नहीं होता दोस्तों, क्रैक्स नहीं आते दोस्तों। इफ्लोरेंस मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या होता है एक सफ़ेद रंग की एक परत बन जाती है ज़्यादा मैक्स ऑफ द टाइम्स में दोस्तों एल्कलीज होने पे क्या होता है bricks के ऊपर एक सफ़ेद रंग की परत बनती है जो कि आप बहुत बार देखे होंगे। अगला क्वेश्चन 43 नंबर क्वेश्चन है कि what is the actual size of standard modular brick. जब यहाँ पे दोस्तों बोल दिया स्टैंडर्ड्स, तो स्टैंडर्ड्स का मतलब दोस्तों क्या होता है nine centimetre into nine centimetre into nine centimetre. अगर वर्ड्स स्टैंडर्ड्स आ गया ब्रिक के केस में दोस्तों तो nine centimetre into nine centimetre into nine centimetre. Last question जो है दोस्तों आज के इस क्या नाम है इस 44 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वो हमारा क्या है in which of following process pugmill is used. Pugmill किस प्रोसेस में यूज होती है दोस्तों, तो हमारा उसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, वो हो जाएगा प्रिपरेशन ऑफ क्ले। अगला क्वेश्चन जो आएगा दोस्तों हमारे इस चैप्टर्स में अभी बचे हुए कुल क्वेश्चंस जो हैं वो हम लोग 55 क्वेश्चंस तक आज के दिन में करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर यहाँ पे हम बात करते हैं नेक्स्ट अपने 45 नंबर ऑफ क्वेश्चन की, तो वो क्वेश्चन बोला है which of the following is main reason for providing the frog in bricks. दोस्तों फ्रॉग क्यों प्रोवाइड किया जाता है, उसका मेन रीजन क्या होता है, प्रिंटिंग मैन्युफैक्चरिंग नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है, बट लोग ऐसा कर देते हैं। From key joints between the bricks and mortar, this is the correct answer दोस्तों, option number B is the correct answer for this question. Next question यहाँ पे पूछा था which of the following represents the nominal size of modular brick. यहाँ पे दोस्तों क्या पूछा है, मॉड्यूलर ब्रिक के बारे में पूछा है, यहाँ पे कोई स्टैंडर्ड्स की बात नहीं की गई है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा, twenty centimetre into ten centimetre into ten centimetre और two hundred M M into ten hundred and into ten hundred. अगला फोर्टी सेवन नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या है, calculate the number of bricks required for five cubic metre. दोस्तों लास्ट वीडियो हमने इसको एक छोड़ दिया था, तो अभी हम यहाँ पे एक कैलकुलेशन करते हैं, तो कैलकुलेशन करते हैं दोस्तों वन क्यूबिक मीटर के लिए कितने नंबर ऑफ bricks की रिक्वायरमेंट होती है, तो हम लोग फाइव का आराम से यहाँ पे दोस्तों निकाल पाएंगे। जैसा कि मॉडलरी bricks की जो साइज होती है दोस्तों वो साइज होती है twenty centimetre into ten centimetre into ten centimetre. तो दोस्तों यहाँ पे जो नंबर्स ऑफ bricks निकलते हैं, नंबर्स ऑफ bricks की बात करें दोस्तों तो वो कैसे निकलता है, वो हमारा एक एम क्यू में निकालना है दोस्तों। ये these are the in centimetres, तो इसको जब हम मीटर में चेंज करेंगे तो कुछ ऐसा आएगा दोस्तों, point one into point one, तो यहाँ पे पॉइंट वन। तो दोस्तों इसको जो हम कैलकुलेट करेंगे, डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, फाइव नंबर ऑफ bricks आएंगे कितने में दोस्तों, वन क्यूबिक मीटर में फाइव नंबर्स ऑफ bricks आने वाले हैं। तो फाइव के लिए कितना हो जाएगा दोस्तों, two twenty, two thousand twenty, two thousand twenty five यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा हमारा पच्चीस सौ bricks आने वाले हैं। तो answer number D is the correct answer for this question. दोस्तों ये क्वेश्चन मॉर्निंग शिफ्ट में आए हुए हैं तो आप इसको अच्छे से देख पा रहे होंगे। फोर्टी एट नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो हम लोगों का क्या है, what is the thickness of one and half brick. One and half की बात करें दोस्तों तो एक ब्रिक की साइज कितनी होती है, दस सेंटीमीटर, हाफ इसमें और जुड़ेगा तो फाइव सेंटीमीटर, टोटल कितना हो जाएगा दोस्तों फिफ्टीन सेंटीमीटर। आंसर नंबर यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं, सो यहाँ पे आपको मिल जाएगा यहाँ पे वन, ये दोस्तों क्या है हाफ ब्रिक का है, ये क्या है वन पॉइंट फोर। तो यहाँ पे आपको दिखेगा अगर एक ब्रिक की बात करें दोस्तों क्या तो ट्वेंटी सेंटीमीटर एंड हाफ की बात करें तो टेन सेंटीमीटर। इसको जो हम कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो जाएगा ये हमारा दोस्तों, ये हो जाएगा थर्टी सेंटीमीटर हमारा होता है वन एंड हाफ ब्रिक। दोस्तों ये answer is the correct answer B. Next question दोस्तों, which of the following is most important characteristic for the alumina in the brick earth. दोस्तों एल्युमिना की मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है हमारे ब्रिक में, तो maintain the plasticity is the correct answer. दोस्तों वो क्या करती है, इनिशियल सेटिंग टाइम देती है bricks को। इनिशियल क्या होता है दोस्तों, सेटिंग टाइम देती है, और हमारा क्या होता है bricks को क्या है प्लास्टिसिटी प्रोवाइड करती है in any case of current. यहाँ पे अगला क्वेश्चन तो है दोस्तों fifty number question, total fifty five question दोस्तों हमारे इस bricks के सिलेबस में, और जो कि प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं, हम उसी को यहाँ पे डिस्कस करें। What is the thickness of two bricks wall made of the standard modular bricks. तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया टू bricks वाल के लिए क्या है, तो यहाँ पे answer is the forty is the correct answer दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों fifty one, what is the thickness of inches in one bricks for made of the traditional brick. दोस्तों क्या होता है, हम लोग यहाँ पे आपको याद होगा दोस्तों फोर इंच या नाइन इंच के बारे में हम लोग ट्रेडिशनल में सुने होंगे। तो नाइन इंच दोस्तों क्या है, वन ब्रिक वाल का है दोस्तों, वन bricks का ये वाल है दोस्तों, तो नाइन इंच यहाँ पे होता है। ए आप answer is the correct answer. अगला क्वेश्चन फिफ्टी टू दोस्तों क्या है, efflorescence in a bricks is a cause due to. जो भी दोस्तों एफ्लोरेंस होता है उसको किसकी वजह से होता है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एफ्लोरेंस वाले लास्ट में क्वेश्चन में दोस्तों यहाँ पे क्या है, presence of soluble salt in parent clay. Salt की वजह से दोस्तों क्या होता है, एफ्लोरेंस होता है। तो answer number D is the correct answer दोस्तों। अगला क्वेश्चन जो यहाँ पे आपको दिख रहा है दोस्तों वो क्वेश्चन नंबर है fifty three. Fifty three number question में आप देख पा रहे हैं दोस्तों पूछा how many bricks are required in one, जैसा कि हम लोग पहले ही देख चुके हैं दोस्तों वो कितना होता है five hundred numbers of bricks होते हैं। तो देखिए, देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों कितना सिंपल दोस्तों क्या हो रहा है, क्वेश्चंस को रिवाइज कर रहा है। आपको क्या करना, बेसिक तैयार करना दोस्तों, बेसिक प्रिपरेशन से हम लोगों का कुछ ना कुछ हो जाएगा दोस्तों, सिलेक्शन कहीं ना कहीं। बट क्या दोस्तों किसी भी चीज़ को बेसिक में आपको क्या करना है, उस चीज़ के बारे में जितना पता हो दोस्तों उसके बारे में अच्छा डेप्थ भी पता होना चाहिए। क्या होता है दोस्तों, क्वेश्चन को केवल मॉडिफाई किया जाए। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, which of following mineral is responsible for red colour. फिर वही क्वेश्चन आया दोस्तों, iron oxide is the mineral.
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, tempering is a process used in the manufacturing of. तो मैं मैन्युफैक्चरिंग टेम्परिंग जो होती है दोस्तों हम लोगों का किसमें यूज होता है, bricks के केस में होता है। तो bricks का ही चैप्टर पढ़ रहे हैं दोस्तों और bricks में टेम्परिंग यूज होते हैं। तो यहाँ पे 55 is the correct answer, यहाँ पे दोस्तों A is the correct answer. Last question जो है दोस्तों इस हमारे इस ब्रिक के सिलेबस का, bricks में अगर हम बात करते हैं दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है तो वो which of the following burn is a half man clay during the process of manufacturing. दोस्तों क्या है कि यहाँ पे क्या है दोस्तों, ये हाफ मैन जो है दोस्तों, आप अगर डिप्लोमा स्टूडेंट हो तो आपने काफ़ी अच्छा एक फिगर देखा होगा दोस्तों, कुछ ऐसा करके एक फिगर होता है जिसके अंदर में काफ़ी ज़्यादा भट्टियाँ होती है दोस्तों, उसके अंदर में आराम से आदमी करता है। तो ये ब्रिक को मैन्युफैक्चरिंग करने का एक क्या होता है दोस्तों, एक क्लीन है, एक क्या नाम भट्टा है जिससे हम लोग bricks को मैन्युफैक्चर करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप, आप हमारा जो ये सिलेबस रहा आज के दिन के bricks से रिलेटेड, तो bricks से रिलेटेड दोस्तों हम लोगों ने 56 क्वेश्चंस को कवर किया है। Part 1 में दोस्तों हम लोगों ने 25 क्वेश्चन को कवर किया एंड Part-2 में हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया हुआ है, 31 क्वेश्चंस को कवर किया हुआ है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको लाभ अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में, और कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में बने रहने के लिए चाहे वो UPPCL हो दोस्तों, SSC JE हो या किसी भी अदर जेई हो, जैसे रेलवेज़ की कुछ वैकेंसीज आती हैं दोस्तों, तो उन सब के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thanks for watching this video, thank you so much.